Hello friend, popular TV serial Gumm Hai Kisi Ke Pyaar में के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि भोसले निवास लौटते ही ईशान को सताई सभी की टेंशन तो वहीं आधी रात को ईशान निकल पड़ा सभी से मिलने के लिए। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ ईशान वापस अपने घर तो आ जाता है, लेकिन उसे बार बार सभी की चिंता सता रही होती है कि पता नहीं सभी सेफली घर पहुँची भी है या नहीं, आज मैंने उसे कितना ज़्यादा हर्ट भी कर दिया। तो वहीं ईशान इसी टेंशन में हरनी ताई को कॉल करता है, लेकिन हरनी से उसकी बात नहीं हो पाती है, जहां ईशान के मन में बुरे बुरे ख्याल आ रहे होते हैं कि कहीं सभी किसी मुसीबत में ना फंस गई हो, कहीं वो गुंडे फिर से सभी के पीछे ना पड़ गए हो। तो वहीं ईशान से रहा नहीं जाएगा और वो घर में बिना किसी को बताए आधी रात में ही निकल पड़ेगा सभी को ढूंढने के लिए। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां ईशान पहले तो उसे ढाबे पर पहुंचता है जहां सभी उसके साथ खड़ी थी, तो वहीं ईशान अपने फ़ोन में सभी की फ़ोटो निकालता है और आसपास के लोगों के लोगों से सभी के बारे में पूछता है कि कहीं उन लोगों ने सभी को देखा या नहीं। जहां एक अनजान शख्स ईशान की मदद करता है और बताता है कि हाँ, मैंने इन मैडम को पुलिस की जीप में जाते हुए देखा था। जहां ईशान बुरी तरह से घबरा जाता है, उसे समझ आ जाएगा कि हो ना हो वो भंवर पाटिल ही होगा। आजकल वो सभी के इर्द गिर्द ज़्यादा मंडराता है, कहीं सभी उसके साथ सेफ है या नहीं, क्या वो घर पहुंची पहुंची भी है या नहीं, यही देखने के लिए ईशान जाने वाला है सभी के घर। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां ईशान सभी के घर के बाहर आ जाएगा और अंदर से दरवाज़ा बंद होगा, तो वहीं ईशान की नज़र जाने वाली है खिड़की पर और खिड़की के रास्ते ही ईशान करेगा सभी के रूम में एंटर, जहां सभी गहरी नींद में सो रही होगी और हरनी वॉशरूम गई होगी, तो वहीं सोती हुई सभी के पैर पर लगी चोट पर ईशान दवाई लगाते हुए नजर आने वाला है, उसे निहारते हुए नजर आने वाला है और इतना ही नहीं, उसके चेहरे से उसके बालों को साइड में करते हुए नजर आएगा। जहां दूर खड़ी हरनी ये सब कुछ देख के होने वाली है काफ़ी ज़्यादा खुश भी। तो वही दोस्तों, शो के और रिलेटेड और अपडेट जानने के लिए आप सब बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।